नमस्कार, NEWS@9 में आपका स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey. आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। रूस ने तोड़ी NEW START संधि, यूक्रेन युद्ध से आई रूस और यूएस के रिश्तों में तल्खी, न्यूक्लियर वॉरहेड्स पर कैप लगाना था मकसद। आईसीएआर ने विकसित की गेहूं की नई प्रजाति, जलवायु परिवर्तन से कर सकेगी मुकाबला, प्रमुख अनाज फसल है गेहूं। और आईएमएफ ने बताया भारत को ब्राइट स्पॉट, वैश्विक समृद्धि में है अहम भूमिका, कोविड महामारी का किया था मुकाबला। खबरों में आगे बढ़ते हैं, पर उससे पहले आपको बता दें, अगर इस बुलेटिन को अगर आप पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 इस टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं और आसानी से पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना, StudyIQ IAS Hindi द्वारा START किए गए LIVE Foundation बैच में आज एडमिशन लेने की अंतिम तिथि है। आज 23 February है और आज ही इस बैच में एडमिशन की अंतिम तिथि भी है। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर आसानी से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही एडमिशन लेने के लिए अमृत लाइव कोड का जरूर इस्तेमाल कीजिए। चलिए अब बढ़ते हैं खबरों में आगे। आईसीएआर यानी Indian Council of Agriculture Research ने गेहूं की एक नई किस्म तैयार की है। इस नई किस्म को HD 3385 नाम दिया गया है। आईसीएआर ने इसे PPVFRA यानी Protection of Plant Varieties and Farmers Rights Authority के साथ रजिस्टर किया है। PPVFRA के साथ रजिस्टर करने से आईसीएआर की बौद्धिक संपदा को संरक्षित किया जा सकेगा। HD 3385 गर्मियों में भी अधिक उत्पादन करने में सक्षम है। दरअसल जलवायु परिवर्तन के चलते February में भी गर्मियों का प्रभाव देखा जा रहा है। इसके चलते गेहूं की उत्पादकता में कमी आ रही है। आईसीएआर की ये किस्में इससे निपटने में मददगार साबित होंगी। आपको बता दें कि गेहूं दूसरी सबसे अहम अनाज फसल है। यह देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी हिस्से में मुख्य खाद्य फसल है। गेहूं रबी की फसल है। इसे वृद्धि करने के लिए ठंडा मौसम और पकने के लिए चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। इसे 50 से 70 सेंटीमीटर सालाना वर्षा की जरूरत होती है। देश में गेहूं की पैदावार के दो प्रमुख क्षेत्र उत्तर पश्चिम में गंगा और सतलुज का मैदान और दक्कन में काली मिट्टी का क्षेत्र है। आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा ने 2023 में भारत द्वारा वैश्विक समृद्धि में 15% के योगदान की बात कही है। आईएमएफ के मुताबिक भारत की प्रोग्रेस सराहनीय है। 2023-24 में भारत की वृद्धि दर 6.1% आंकी गई है। ये ग्रोथ रेट बड़ी अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा तेज है।
आईएमएफ के मुताबिक वैश्विक समृद्धि के लिए 2023 एक कठिन साल रहा है। हालांकि भारत को वैश्विक पटल पर एक ब्राइट स्पॉट की तरह देखा जा रहा है। दरअसल भारत ने कोविड के बावजूद ग्रोथ में अच्छा प्रदर्शन किया है। भारत की राजकोषीय नीति कोविड जैसी परिस्थितियों के प्रति जवाबदेह रही है। आपको बता दें कि आईएमएफ अपने 190 सदस्य देशों की आर्थिक समृद्धि के लिए काम करता है। आईएमएफ के तीन मुख्य मिशन हैं: अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, व्यापार और आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा देना, संपन्नता को नुकसान पहुंचाने वाली नीतियों को हतोत्साहित यानी डिस्करेज करना। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता को बढ़ावा तीन कामों के जरिए देता है। इनमें पॉलिसी एडवाइस, फाइनेंशियल असिस्टेंस और कैपेसिटी डेवलपमेंट शामिल हैं। गौरतलब है कि साल 1944 में 44 देशों के प्रतिनिधियों ने ब्रेडन वुड्स न्यू हैम्पशायर में एक सम्मेलन किया था। इसका मकसद विश्व युद्ध से तबाह हुई अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से फिर से विकसित करना था। इस सम्मेलन ने दो संगठनों को जन्म दिया था, आईएमएफ और विश्व बैंक। लंबे वक्त से एक परंपरा के मुताबिक विश्व बैंक के अध्यक्ष का चुनाव यूएसए की सरकार तो आईएमएफ के अध्यक्ष का चुनाव यूरोपीय देश करते हैं। रूस ने यूएसए के साथ की गई न्यू START संधि को निरस्त कर दिया है। यह रूस और यूएसए के बीच अंतिम बड़ा मिलिट्री एग्रीमेंट था। रूस के मुताबिक यूएसए संधि के प्रावधानों के तहत रूस की सैन्य सुविधाओं का परीक्षण करना चाहता है। वहीं दूसरी ओर रूस की कूटनीतिक हार को यूएसए अपना लक्ष्य बता रहा है। START यानी स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी को START वन के नाम से भी जाना जाता है और इस संधि पर यूएसए और तत्कालीन यूएसएसआर के बीच साल 1991 में हस्ताक्षर हुए थे। इस संधि का मकसद न्यूक्लियर वॉरहेड्स और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक्स मिसाइल्स की संख्या पर कैप लगाना है। यह संधि साल 2009 में लैप्स हो गई थी। फिर इसे शॉर्ट यानी स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव रिडक्शन ट्रीटी के जरिए रिप्लेस किया गया। शॉर्ट को ट्रीटी ऑफ मॉस्को के नाम से भी जाना जाता है। इसे NEW START संधि के द्वारा रिप्लेस किया गया था। NEW START संधि 5 फरवरी 2011 को लागू हुई थी। इसे आधिकारिक तौर पर treaty between the United States of America and the Russian Federation of measures for the further reduction and limitations of strategic offensive arms के नाम से जाना जाता है। दोनों देशों के बीच इस संधि को 2026 तक एक्सटेंड करने पर सहमति बनी थी। अब यूक्रेन मुद्दे पर दोनों देशों के बीच बड़ी तलखी ने इस संधि को समय से पहले ही खत्म कर दिया है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2011 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर आइए करते हैं गौर। प्रश्न था, NEW START संधि समाचारों में रही थी, यह संधि क्या है? यह यूएसए और रूसी संधि के बीच नाभिकीय शस्त्रों पर कटौती करने की द्विपक्षीय सामरिक महत्व की संधि है। यह पूर्वी एशिया शीर्ष सम्मेलन के सदस्यों के बीच बहुपक्षीय ऊर्जा सहयोग संधि है। यह रूसी संघ तथा यूरोपीय संघ के बीच ऊर्जा सहयोग संधि है। यह ब्रिक्स देशों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के लिए तैयार की गई संधि है। इसका सही जवाब है विकल्प ए।
उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद दिल्ली में तीसरी सबसे गर्म फरवरी दर्ज की गई है। IMD यानी इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक उत्तर पश्चिमी भारत में जल्द गर्मी पहुंचने की वजह मजबूत पश्चिमी विक्षोभ यानी Western disturbance की कमी है। Western disturbance कैस्पियन सागर से उठने वाले ऐसे डिस्टर्बेंस हैं जो कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उत्तर पश्चिमी भारत में बारिश के लिए जिम्मेदार हैं। सर्दियों के मौसम में ऐसे चार से पांच विक्षोभ दो से पांच दिनों के लिए आते हैं। ये सर्दियों में स्नो और प्रिसिपिटेशन के लिए जिम्मेदार हैं। लंबे समय से एक मजबूत पश्चिमी विक्षोभ की कमी उत्तर भारत में तापमान वृद्धि के लिए जिम्मेदार है। पश्चिम से पूर्व दिशा में ट्रेवल करने के चलते इन्हें Western disturbance कहा जाता है। पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी भारत में रबी की फसल में अहम भूमिका निभाते हैं। चलिए अब बात करते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों की। पहला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रहा H D three three eight five क्या है? गेहूं की एक किस्म, क्षुद्र ग्रह, चैटबॉट या नाइट विजिलेंस के लिए रक्षा उपकरण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मजबूत पश्चिमी विक्षोभ तापमान में कमी के लिए जिम्मेदार हैं। उत्तर भारत में खरीफ की फसल में पश्चिमी विक्षोभ की अहम भूमिका है। उपयुक्त में से सही कथन का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। अब बारी है पिछले बुलेटिन पर आधारित प्रश्नों को जानने की और उनके उत्तरों को समझने की। पहला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गुएना अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। Development monitoring and evaluation office NITI Aayog का अटैच्ड ऑफिस है। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है विकल्प बी, यानी केवल दूसरा कथन सही है। गुएना दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक देश है। अगला प्रश्न था, एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी एडीबी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एडीबी में अड़सठ सदस्य देश शामिल हैं। एडीबी का मुख्यालय भारत में स्थित है। एडीबी में एशिया प्रशांत क्षेत्र से बाहर के सदस्य देश शामिल नहीं हैं। उपयुक्त में से सही कथन या कथनों का चुनाव कीजिए। केवल एक, केवल दो और तीन, एक और तीन या फिर एक, दो और तीन। इसका सही जवाब है विकल्प ए, यानी केवल पहला कथन सही है। एडीबी का मुख्यालय फिलीपींस में स्थित है। एडीबी में एशिया प्रशांत क्षेत्र के बाहर के सदस्य भी शामिल होते हैं। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आशा करते हैं आपको आज के बुलेटिन में बताए गए सभी खबरों के बारे में जानकारी स्पष्ट समझ में आई होगी। फिर कल कुछ नई खबरों के साथ आपके समक्ष हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।